Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका अंग्रेजी कक्षा 7 2023-24 में जो आपके लिए भरने के लिए यहाँ पर दी गई है। इसका हमने संपूर्ण हल यहाँ पर करवा रखा है। इस पुस्तक का एक से लेकर आपके कंप्लीट पार्ट दिए गए हैं। लास्ट में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वीडियो दिया गया है, उसको देखकर आप प्लेलिस्ट पर जाएंगे, वहाँ से संपूर्ण पार्टों का हल देखेंगे। शुरू एक से लिखा है तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। आइए इस वीडियो में हम देखने वाले हैं पार्ट 3। तो आइए किस प्रकार से इसे देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये पार्ट हमारा 3 है, इसका नाम है lesson 3 the wise man 2। इस प्रकार से ये पुस्तक आपको देखने के लिए मिलेगी, तो इसको आपको भरना है। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, इसको पढ़ लेते हैं क्या लिखा है, तो अच्छे से इसको कंप्लीट करते चलेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है सही विकल्प चुनिए, तो चुनना है और लिखना है। पहला क्वेश्चन लिखा है how many thugs were there in the story. तो ऑप्शन दिए गए हैं 1 2 3 4। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 2, क्योंकि स्टोरी में कितने ठग थे 2, तो यहाँ पर ये 2 लिख देंगे। अगला क्वेश्चन है Bhola exchanged the donkey for, यानी किससे बदला, a hen, a horse, a sheep, green mangoes. तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी अ सीप। तो यहाँ पर लिख दीजिएगा, यहाँ पर नीचे वाली लाइन में लिख लेना है आपको। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या दिया है, तो ये दिया गया है क्वेश्चन नंबर 3। तो इसमें क्या लिखना है देखिए अच्छे से। तो यहाँ पर लिखा हुआ है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो शब्दों में लिखने हैं, एक शब्द में दीजिए या फिर दो शब्दों में। तो इसका आंसर देखेंगे, who said if she sees the mangoes she will be angry with you. तो इसका आंसर हो जाएगा द सेकंड ठग। किसने कहा था ये वाक्य, दूसरे ठग ने। अगला क्वेश्चन है चौथा वाला, what is the name of Bhola's wife. Bhola की पत्नी का नाम क्या था, तो इसका सही आंसर हो जाएगा शांति। अच्छे से इसको लिखते चलिए बच्चों। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर हमारा 5। तो इसको देखिए क्या लिखा हुआ है, write one word for the giving phrase, यानी नीचे दिए गए फ्रेजों के लिए एक शब्द लिखिए। तो पहला हमारा है यहाँ पर having a very pleasant taste और स्मेल, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डिलीशियस। दूसरा लिखा है to try make, to try to make somebody believe something that is not true, इसका हो जाएगा डिसीव। तो यहाँ पर ये अच्छे से लिख लीजिए इनके आंसर। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया हमारा नीचे, तो इसको भी देख लीजिए। यहाँ पर लिखा है make two words with the help of prefix dis. यहाँ पर डिस लगाकर दो हमें यहाँ पर वर्ड बनाने हैं। तो हमने पहला बनाया है डिसएबल, दूसरा बनाया है डिसएग्री। तो इस प्रकार से आपको ये इस प्रकार से लिख लेने हैं। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आगे आने वाले वीडियो सबसे पहले मिल सकें। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, अच्छे से देखते चलिएगा। तो अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7। तो देखिए क्या दिया गया है, तो यहाँ पर दिया है who was watching Bhola in the market, यानी मार्केट में भोला को कौन ढूंढ रहा था या देख रहा था। तो यहाँ पर देखिए टू ठग्स, तो यहाँ पर केवल इतना ही याद करना है। और इसके बाद ये आपका पूरा क्वेश्चन यहाँ से लिखेंगे वॉचिंग से यहाँ पर यहाँ तक, तो यहाँ तक कर लेंगे वर तक। तो इसका आंसर लिखेंगे two thugs were watching Bhola in the market. तो आपको केवल हु की जगह पर, हु वाज की जगह पर लगाना है टू ठग्स वर, और इसके बाद पूरा क्वेश्चन का क्वेश्चन ही लिखकर ये आंसर कंप्लीट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, अच्छे से समझते चलिएगा। यदि कोई डाउट आता है तो कमेंट में जाकर कर दीजिएगा कमेंट। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए क्या लिखा है, what did Bhola buy after selling the hen. Hen को बेचने के बाद भोला ने क्या खरीदा। तो इसका आंसर देखिए, Bhola bought a bracket of basket of mangoes after selling the hen. तो यहाँ पर भोला ने क्या खरीदा, एक टोकरी भरकर कच्चे आम खरीदे मुर्गी को बेचने के बाद। अगला क्वेश्चन नौवां, तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 9, इसको देखिए। तो यहाँ पर लिखा है क्वेश्चन 9, what type of chutney was made for Bhola's clever friends, यानी ठग के लिए कौन सी चटनी बनाई गई थी। तो यहाँ पर देखेंगे two types of chutney was made for Bhola's clever friends. तो कितने टाइप की बनाई थी, तो यहाँ पर 2 टाइप्स की। तो यहाँ पर केवल हमें यहाँ पर 2 लिखना है व्हाट की जगह पर, तो यहाँ पर 2 लिख देंगे और पूरा क्वेश्चन का क्वेश्चन लिख देंगे तो ये आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार आपको अच्छे से लिखते चलना है और याद करते चलना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा 10, will you sell मैंग these mangoes. तो यहाँ पर इसको बदलना है आपको अफर्मेटिव में। तो अफर्मेटिव में कुछ नहीं करते हैं, इन दोनों का स्थान चेंज कर देते हैं। तो यू और बिल का चेंज कर देंगे तो इसका हो जाएगा यू आ जाएगा आगे और बिल चला जाएगा पीछे, तो इसका हो जाएगा you will. इसके बाद same to same sell these mangoes, बस क्वेश्चन मार्क हटा दीजिए। इस प्रकार से ये आंसर बन जाएगा। तो अच्छे से इसको बनाते चलना है। देखिए किस प्रकार से बनाया हमने, तो यहाँ पर बनाया है, इसको चेंज कर दिया इससे, तो यू आ गया आगे और बिल पहुँच गया पीछे, तो इस प्रकार से ये आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, ग्यारहवां। तो ये लिखा है क्वेश्चन नंबर 11 है, why did two thugs make a plan to deceive Bhola. तो यहाँ पर लिखेंगे both thugs had planned to deceived Bhola. तो यहाँ पर डिसीव लिखना है, यहाँ पर डी नहीं लगानी है। Deceive Bhola for 1000 rupees, यानी दोनों ठगों ने भोला को लूटने का क्यों सोचा, क्योंकि उसके पास थाउजेंड, वन थाउजेंड रुपीज़ थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, अच्छे से लिखते चलिएगा। ये रहा क्वेश्चन हमारा अगला 12वां, तो इसको भी देख लीजिए क्या लिखा है।
यहाँ पर लिखा होगा बारह question, what did Shanti do with those mangoes, यानी उन आमों के साथ क्या किया शांति ने। तो यहाँ पर Shanti made two types of chutney, first sweet for us and sour chutney for thugs, यानी उन आमों की चटनी बनाई शांति ने दो प्रकार की, एक खट्टी और एक मीठी। खट्टी बनाई ठगों के लिए और मीठी बनाई खुद के लिए। तो ये इसका आंसर हो चुका है बच्चों। आपके जो वार्षिक यहाँ पर अर्धवार्षिक जो एग्ज़ाम होने वाले हैं कक्षा एक से लेकर आठ तक के गवर्नमेंट स्कूलों में, उनके टाइम टेबल यहाँ पर जारी कर दिए गए हैं। नौ अक्टूबर से एग्ज़ाम होने वाले हैं। यदि आप नहीं देखें तो वीडियो के आपको लास्ट में दूसरा वीडियो मिलेगा, उसको देखकर आप जाएंगे प्लेलिस्ट में, वहाँ पर आपको टाइम टेबल मिल जाएगा। तो आप जाकर टाइम टेबल और पेपर भी डाल दिए हैं तो उनको भी जाकर देख सकते हैं।
पर किसी भी कक्षा की एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका जो आपको यहाँ पर मिली है दो हज़ार तेईस चौबीस में भरने के लिए सभी कक्षाओं के यहाँ पर अपलोड कर दी गई हैं। कक्षा चार से लेकर आठ तक की सभी पुस्तकें, गणित, हिंदी, अंग्रेजी जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, तो किसी भी सब्जेक्ट का यदि आपको हल चाहिए तो किस प्रकार से करेंगे संपूर्ण हल को यहाँ पर डाउनलोड और यहाँ पर देखेंगे वीडियो। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर जाकर इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, इस प्रकार से ये इस काला हो जाएगा और यहाँ पर ये घंटी दिखने लगेगी। इस पर जाके आपको दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर इसके बाद आपको यहाँ पर ये नाम दिख रहा है TAIYARI JEET, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देने लगेगा। यहाँ पर इस प्रकार से दिखाई देगा। आप में यहाँ पर जाकर क्या करना है, यहाँ पर तीसरे, यहाँ पर चौथे नंबर पर आपको दिख रहा होगा प्ले लिस्ट। यहाँ पर ये प्ले लिस्ट दिख रहा है, इस पर जाके आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपको आगे दिखाई देगा। तो यहाँ पर ये पुस्तकों के नाम आपको यहाँ पर दिखने लगेंगे। जो भी यहाँ पर पुस्तकें आपकी यहाँ पर कक्षा छः अंग्रेजी या एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका का संपूर्ण हल, ये कक्षा पाँचवीं की अंग्रेजी पुस्तिका का संपूर्ण हल है और यहाँ पर ये आठवीं, तो सभी पुस्तकों के यहाँ पर हल डाल दिया गया है। तो आप इन पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो उस विषय के संपूर्ण पाठ यहाँ पर खुल जाएंगे। जैसे यहाँ पर हम कक्षा पाँचवीं का देखते हैं तो यहाँ पर देखिए कक्षा पाँचवीं के सभी पाठ यहाँ पर खुलकर आ गए हैं। अब इन पर आप जिस भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस पर आप क्लिक करेंगे और वो वीडियो प्ले हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप सभी पुस्तकों का हल देख सकते हैं।